Hello friends, uh, today we are discuss our revision topic Indian economy on the eve of independence. ये जो है इंडियन इकोनॉमी डेवलपमेंट जो पार्ट बी है उसके बारे में है। जो फर्स्ट चैप्टर है उसका आधा पार्ट आज हम डिस्कस करेंगे, जो कि एक रिवीजन के तौर पे होगा, क्योंकि आपका जो है अगस्त के फर्स्ट वीक में आपका जो एग्ज़ाम है वो होने जा रहा है एक्सटर्नल वन। इसके लिए अभी जो है हम रिवीजन करेंगे, ठीक है। तो मैं फास्ट चलूँगा, उतने कन्वीनियंस तरीके से नहीं चलूँगा जितने कन्वीनियंस तरीके से मैंने आपको पढ़ा है। तो हमारा रिवीजन जो है फास्ट होगा क्योंकि हमारे पास टाइम उतना है नहीं। सो आप आ, समझने की कोशिश करिएगा, ओके। सो हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टॉपिक है हमारा colonial exploitation on of the Indian economy under the British rule, यानी कि आ, किस तरह से एक्सप्लॉइट कर रहे थे हमें ब्रिटिश, ठीक है, यानी इंडियन को किस तरह से एक्सप्लॉइट कर रहे थे colonial exploitation of the under British rule में, ठीक है, हमारी इंडियन इकोनॉमी को, जिसमें हमने आ, देखा था कि colonial exploitation of the agriculture sector की एग्रीकल्चर सेक्टर को कैसे एक्सप्लॉइट कर रहे थे। इसके अलावा ट्रेड में और इंटरनेशनल ट्रेड में या इंडस्ट्री सेक्टर में किस तरह से हम वो हमें एक्सप्लॉइट कर रहे थे। तो agriculture was exploited through zamindari system, और एग्रीकल्चर में वो हम किस तरह से एक्सप्लॉइट कर रहे थे जमींदारी सिस्टम। ये जमींदारी सिस्टम क्या होता है, मीन्स कि ऐसा सिस्टम जहाँ पे एक ऑनर ऑफ the soil रख दिया जाता है ब्रिटिशर्स के थ्रू, और ब्रिटिशर्स लोग को वो जो ऑनर होता है सॉइल का वो आ, कुछ टैक्स रेवेन्यू के तौर पे चुकाता है, ठीक है, कुछ हिस्सा कुछ अमाउंट, ठीक है, जैसे कि टैक्स सिस्टम, जैसे कि ब्रिटिशर्स लोग ने ये डिसाइड किया कि ये एक हेक्टर लैंड है, ज़मीन है, तो उस पर कितना आपको ten thousand rupees per year देना होगा, तो या पर मंथ देना होगा। तो जो एक हेक्टर ज़मीन पे टेन थाउजेंड रुपीज़ वो जो ऑनर ऑफ द सॉइल है वो देगा, किसी भी तरह से उसको देना है, ठीक है। और वो क्या करता था, ऑनर ऑफ द सॉइल जो होता है जिसे हम ज़मींदार कहते थे, वो क्या करता था, जो फार्मर्स को काम करवाता था, बहुत काम करवाता था, छः घंटे के बजाय बारह घंटे, बारह चौबीस घंटे तक काम करवाता था, और उसको आ, जो जब पे करने की बारी आती थी तो उतना पे नहीं करता था जितना उसने काम करवाया, ठीक है। तो इसका एक्सप्लॉइट करता था ऑनर। तो इस तरह से एग्रीकल्चर सेक्टर में हमारे जो फार्मर्स के जो है वो एक्सप्लोइटेशन हो रहा था। Zamindari was declare as a owner of the soil, they have to pay a fix sum of government by the way of land revenue. जैसे कि लैंड रेवेन्यू के तौर पर हम लोग कुछ पैसे ब्रिटिशर्स को देते थे, कौन, ऑनर ऑफ द सॉइल, जो कि जमींदार थे, and were free to extract the much as they wish, और वो जो थे ऑनर ऑफ the soil और जितना चाहे उतना वो प्रोडक्शन करवाते थे किसके थ्रू, फार्मर्स के थ्रू, और उसका एक्सप्लोटेशन करते थे from the tiller of the soil, यानी कि फार्मर्स को। The tiller of the soil, the actual cultivators, जो टिलर ऑफ the soil थे, जो फार्मर्स थे, वो एक्चुअल कल्टिवेटर्स थे, और उसको कितना पैसा मिलता था, got bare minimum for survival, और इतना ही पैसा मिलता था जितना उनका ज़िंदगी कट सके। They were left with no surplus for in investment in agriculture, और उसके पास इतना पैसा भी नहीं बचा, बचता था कि वो अपने ज़मीन पे आ, खेती करने के लिए कुछ इन्वेस्ट करने के लिए कुछ उस पर इन्वेस्ट कर सके, तो उसको सर्वाइवल के लिए जितना ही पैसा दिया जाता था। इस तरह से एक्सप्लोटेशन होता था एग्रीकल्चर सेक्टर में। सेकंड पॉइंट है हमारा colonial exploitation of industry sector, यानी कि ब्रिटिशर्स जो थे वो किस तरह से हमें इंडस्ट्रियल सेक्टर में भी हमें एक्सप्लोइट करते थे। किस तरह से prior to the British rule industrial sector in India was well known for the handicrafts, यानी कि जब ब्रिटिश का जो रूल था तो उस टाइम पे हम जो थे हैंडीक्राफ्ट सेक्टर में बहुत ज़्यादा फेमस थे, और हैंडीक्राफ्ट जो था हमारा एक आ, आ, क्या कहते हैं उसमें बहुत अच्छी तरह से थे, ठीक है, अच्छे सिचुएशन में थे, और पूरे वर्ल्ड में जो था हमारा हैंडीक्राफ्ट्स का डिमांड था। Indian handicraft enjoy a world wide reputation, और एक रेपुटेशन भी था हमारा हैंडीक्राफ्ट्स का, for their variety and quality, but this were destroy by the British government in two ways, यानी कि जो हैंडीक्राफ्ट जो था, जो कि हमारा रेपुटेशन था पूरे वर्ल्ड वाइड में, उसको भी बर्बाद करने का काम किसने किया था, ब्रिटिशर्स ने किया था। किसके थ्रू, दो मेथड के थ्रू उन्होंने इसको बर्बाद करने का कोशिश किया था हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को। कैसे, foreign demand for the Indian handicraft was destroy by the way of heavy duty on their exports, यानी कि हम जितना भी हैंडीक्राफ्ट को एक्सपोर्ट करेंगे फॉरेन में तो उस पर एक्सपोर्ट ड्यूटी लग जाएगा, यानी कि जो सौ रुपये का सामान है उसको पाँच सौ रुपये में विदेश में बिकेगा, तो कोई लेने वाला नहीं होगा, डिमांड नहीं होगी क्योंकि वो महँगा हो जाएगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, हमारा जो हैंडीक्राफ्ट जो था वो बर्बाद हो गया और बहुत सारा लॉसेस हुआ हैंडीक्राफ्ट सेक्टर से जो जुड़े हुए थे उनको। Domestic demand for the Indian handicraft was destroy by the way of duty import of the British good in the Indian market. और इसके अलावा क्या किया उन्होंने कि ड्यूटी फ्री इंपोर्ट कर दिया, यानी ब्रिटिश ब्रिटेन से जो ब्रिटेन में जो चीज़ इंपोर्ट होगा उसको ड्यूटी फ्री कर दिया गया, यानी कि सस्ता सामान हम वहाँ जाएगा या वहाँ से कुछ सामान लाना है तो फ्री में हमें मिल सकता है। तो इस तरह से उन्होंने हमें डिस्ट्रॉय किया हमारे हैंडीक्राफ्ट सेक्टर को। थर्ड है हमारा colonial exploitation of the international trade, यानी कि इंटरनेशनल ट्रेड को किस तरह से उन्होंने एक्सप्लोइट किया उसके बारे में हम देखेंगे यहाँ पे। India's international trade was exploited through discriminatory tariff policy, यानी कि भेदभाव वाली टैरिफ पॉलिसी उसने इंडिया पे इम्पोज की, जिसकी वजह से क्या हुआ, duty free export of India raw material to fulfil the industrial in Britain, यानी कि जो भी हमारा कॉटन जाता था ठीक है, कॉटन या रॉ मटेरियल एज अ कुछ भी जाता था ब्रिटेन तो उसको क्या कर दिया गया, ड्यूटी फ्री कर दिया गया। यानी कि ब्रिटेन जो है वो सस्ते में हमारा सामान खरीदता था और वही सामान बना के हमें रिटर्न में वो महँगे में बेचता था। Duty free import of the British good of expand demand for the British goods in the Indian market. और क्या करता था सेकंड थिंग कि जो सामान जो है ब्रिटेन में बन रहा है, ठीक है, उसको इंडिया में ड्यूटी फ्री एक्सपोर्ट करता था, जिससे ब्रिटेन का जो सामान है वो सस्ता मिले और हमारा सामान महँगा हो जाए, जिससे हमारा जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो पूरी तरह बर्बाद हो जाए, ठीक है। तो इस तरह से वो इंटरनेशनल ट्रेड में भी उसने एक्सप्लोइटेशन किया था हमारे इंडिया की इकोनॉमी को, और इस तरह से पूरा कोशिश की थी पूरी बर्बाद हो जाए, और उन्होंने कुछ हद तक सक्सेस भी हुए।